नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंतोष और आप सभी लोगों का स्वागत है हमारी इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज मैं आपको लेके आया हूँ यूपी गाजियाबाद मोहन नगर, जो कि दिल्ली के पास में है और यहाँ पे हम पाँच किलोवाट का solar panel Installation करेंगे, लगाएँगे, वो भी न्यू टेक्नोलॉजी का। तो अभी आप सामने देख सकते हो, ये जो मीटर है ये छः किलोवाट का मीटर है और सामने एक छोटा मीटर लगा है, एक अंदर मीटर लगा है और एक मीटर ऑलरेडी निकाल चुके हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जब हम solar panel लगाते हैं तो जो हमारा लोड होता है, लोड का हम 80 परसेंट solar panel लगा सकते हैं। जैसे कि हमारा यहाँ पे 6 किलो वाट का मीटर लगाया तो हम 5 किलो वाट solar panel लगा सकते हैं, 80 परसेंट हम solar panel लगा सकते हैं। तो इसीलिए थ्री फेस मीटर यहाँ पे नया अप्लाई किया गया था, जो कि लग चुका है। और यहाँ पे जो solar panel जो हम लगाएंगे, उस solar panel का यूज़ क्या होगा, तो अभी आप देख सकते हो ये जो गली है, गली सामने से आई है और उसके यहाँ पे देख सकते हो ये सब मीटर है। यहाँ पे टोटल इतने सारे सब मीटर हैं, दस ग्यारह सब मीटर हैं, जिसमें से नीचे जो रूम है, ये जो है ये किराएदारों के लिए रूम है। दस रूम नीचे हैं और बाकी तीन रूम इसके ऊपर भी हैं। और उसके बाद में कस्टमर का खुद का दो मंजिल का घर है जिसमें यूज़ होगा solar panel. और ये है सोलर स्ट्रक्चर जो कि कस्टमर ने खुद इसको बनवाया है, काफ़ी हैवी अच्छा है। तो यहाँ पे कस्टमर ने सोलर स्ट्रक्चर हाई राइज बनवाया है, जिससे कि जो हम यहाँ पे solar panel लगाएंगे उसके लिए काफ़ी अच्छा स्टैंड है ये। तो यहाँ पे जो हम solar panel लगाएंगे वो कौन सा solar panel होगा, वैसे तो थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा किस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारे टोटल पाँच किलो वाट का Solar System लगेगा और ये है solar panel. ये लूम सोलर कंपनी ने लॉन्च किया है सार्क 440 वाट बाईफेशियल solar panel, जो कि आगे और पीछे दोनों तरफ से एनर्जी जनरेट करता है और जब फुल एनर्जी जनरेट करता है तो 530 वाट तक चला जाता है। हाई एफिशिएंसी solar panel है ये। तो अभी हम पैनल को, सभी पैनल को हम ऊपर चढ़ाएंगे। तो चढ़ाने का जो तरीका है आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। ऊपर का जो हमारा रोशनदान था तो हमने सभी पैनल को पहले एक मंजिल पे रखा और फिर उसके बाद में हमने वहाँ से उठाया दूसरे मंजिल पे, क्योंकि ऊपर तक रोशनदान था रोशनी आने के लिए, हवा आने के लिए। तो अभी हम सभी पैनल को बड़े ही हिफाजत से हम ऊपर चढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पे जो पैनल है वो 10 पैनल यूज़ होंगे, सार्क बाईफेशियल solar panel, जो कि लूम सोलर कंपनी ने अभी लॉन्च किया है।
तो देखने में कुछ ऐसा है और solar panel चढ़ाने में देख सकते हो कुछ इस तरीके से किया जाता है, मेहनत लगती है solar panel को चढ़ाने में और काफ़ी ध्यान दिया जाता है कि कोई भी पैनल टूटे ना। और हमारे जो पैनल हैं 10 के 10 एक मंजिल पे आ गए हैं और उसके बाद हम टॉप पे चढ़ा रहे हैं क्योंकि हमारे जो solar panel हैं वो सभी ऊपर लगने हैं स्टैंड पे। तो स्टैंड जो है हमारा वो छत के ऊपर है, तो पैनल को जो है सभी को ऊपर चढ़ाना पड़ेगा हमको। तो अभी हमारा जो solar panel है वो ऊपर चढ़ रहा है। तो सभी solar panel हमारे ऊपर आ गए। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे 10 के 10 solar panel हमारे जो हैं यहाँ पे आ गए हैं। और दोस्तों इस जिस समय हम काम कर रहे थे उस समय जो यहाँ का टेम्परेचर था वो 43 यानी कि तिरालीस डिग्री था वहाँ पे तापमान, गर्मी बहुत थी। तो ये रहा लूम सोलर कंपनी का सार्क बाईफेशियल solar panel, 440 वाट का है। ये आप देख सकते हो यहाँ पे इसका टेक्निकल स्टिकर है। बीओसी 50 जाता है, एम्पियर 11 एम्पियर है, शॉर्ट सर्किट एम्पियर, और 530 वाट तक ये जनरेट करता है दोनों तरफ से। और जो दिखने में है वो कुछ ऐसा है, यहाँ पे देख सकते हो लूम सोलर कंपनी की ब्रांडिंग है, क्योंकि इसकी जो ब्रांडिंग है पीछे नहीं कर सकते, जिससे कि क्या होगा आ, पैनल पे शैडो आएगा, इसीलिए ब्रांडिंग है फ्रंट की तरफ किया गया है। अभी मैं आपको इसको साइज खड़ा करके दिखाता हूँ। पैनल देख सकते हो, ये पैनल सामने से कैसा दिखेगा और पीछे से कैसा दिखेगा, क्योंकि ये बाईफेशियल पैनल है, आगे और पीछे दोनों तरफ से हमको सेल्स दिखेंगे। और पैनल दिखने में कुछ ऐसा है। और इसके अंदर जो सेल्स यूज़ हैं वो हाफ कट सेल्स हैं, और सेल्स जो हैं वो जर्मन के हैं और काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी के सेल्स हैं ये। अभी आपने सामने से देख लिया, अब बात करते हैं बैक फ्रंट पीछे से। तो पीछे से देखने में कुछ ऐसा है, यहाँ पीछे से भी ये एनर्जी को जनरेट करता है। और तीन यहाँ पे है जंक्शन, और ये यहाँ पे टेस्टिंग रिपोर्ट हो गई, ये वारंटी कार्ड है। पैनल की जो वारंटी है वो 25 साल तक है। तो ये आपने solar panel को तो देख लिया, अब बारी आती है इन सभी पैनल को ऊपर चढ़ाने की। तो इसमें जो चढ़ाने में हमको जो प्रॉब्लम आई है उस चीज़ को आप देखना, क्योंकि ये जो स्टैंड है वो फैब्रिकेटर की मदद से बनाया गया है और इसमें पैनल के पीछे कैप्सूल साइज होल होते हैं, तो वो किए हैं। अब कहीं पे मैच करेगा कहीं पे नहीं करेगा, वो तो सारा चीज़ हमको देखना पड़ेगा। तो अभी देख सकते हो हमने ड्रम लगा के, एक ड्रम पे मैं हूँ, दूसरे ड्रम पे सदाब है, बाकी जो हमारे साथ टीम में काम करने वाले हैं वो अपना काम कर रहे हैं। तो हमारा ये एक पैनल ऊपर आ गया है और पैनल को हम कुछ इस तरीके से चढ़ा रहे हैं और काफ़ी हिफाजत से हमको पैनल को चढ़ाना है।
तो एक पैनल हमारा लग चुका है, ये दूसरा पैनल हम चढ़ा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप बाईफेशियल solar panel लगाने का प्लान कर रहे हो तो ये जो बाईफेशियल solar panel है उसके लिए जो बेस्ट स्टैंड होते हैं वो हाई राइज स्टैंड यूज़ किए जाते हैं। अगर आपको solar panel, high rise stand कुछ भी खरीदना है, solar panel से जुड़ा हुआ कोई भी सामान खरीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से खरीद सकते हो। अगर आपको कहीं पे solar panel लगवाना है तो आप हम लोगों से भी संपर्क कर सकते हो। सामने हमारा स्क्रीन पे नंबर भी चल रहा है, ईमेल आईडी भी है। अगर कॉल नहीं उठा रहा है तो आप व्हाट्सअप भी कर सकते हो, व्हाट्सअप नंबर भी सामने चल रहा है। तो अभी देख सकते हो हमारे एक पैनल लग गया, साइड में दूसरा पैनल लग गया, मगर एक बीच में क्या है वहाँ पे होल मैच नहीं कर रहा था, जो कि फैब्रिकेटर की मदद से फिर से वहाँ पे होल कराया जा रहा है, जिस पैनल को अभी हम लगा देंगे वहाँ पे। और इनका जो स्टैंड था, स्टैंड बनाने में थोड़ा सा जो फैब्रिकेटर है उसने थोड़ा सा सही नहीं बनाया था, क्योंकि प्रॉपर तरीके से वो सेट नहीं आए थे, थोड़ा आगे पीछे आगे पीछे एक तरीके का डिज़ाइन बन गया था। पूरा जो स्टैंड था वो गुनिया में नहीं लिया था प्रॉपर तरीके से। तो ये हमारे समथिंग आधे पैनल लग चुके हैं और इन सभी पैनल को हम लगा रहे हैं। तो ये जो है बाईफेशियल solar panel, इसके साथ हम यूज़ करेंगे माइक्रो inverter. माइक्रो inverter लगाने का बहुत ही अच्छा बेनिफिट है, वो क्या है आगे मैं आपको बताऊंगा जब मैं माइक्रो inverter लगाऊंगा। तो पैनल देख सकते हो, आ, हमारे जो पैनल हैं वो अभी तीन पैनल रह गए हैं लगने को, वो पैनल भी लग जाएंगे। तो हमारे आधे से ज़्यादा पैनल लग चुके हैं। और जैसा आपको दिख रहा है ना, पैनल को उठा के आराम से रख रहे हैं। जब हम पैनल को उठाते हैं तो हमको पता है कि किस तरीके से हम स्टैंड के ऊपर रखते हैं, क्योंकि अगर हमने तेज़ रख दिया या कहीं कोना लग गया तो एक पैनल का जो कॉस्ट है वो ट्वेंटी बीस हज़ार से प्लस प्राइस आता है पैनल।